तो नमस्कार दोस्तों आप से भी का स्वागत हमारे आरजी टेक्निकल बॉय यूटूब चैनल में आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग काड से कहीं पर भी पेमिट कर रहे हो चाहे वो ऑनलाइन ट्रांजेक्शन कर रहे हो या फिर अगर आप आप काड से पेमिट करना चाहते हो तो वहाँ पर आपसे जो की CVV मांगा जा रहे ठीक है तो अब वहाँ पर CVV में क्या डाल सकते हो और इसका क्या मतलब होता है यह आज के से वीडियो में बताने वाला हूँ सबसे पहले यहापर मैंने फिलिप कार्ड उपन कर लिया है और यहाँ पर देख से तो जैसे की यहाँ से बैक आने बाद यहाँ थोड़ा स्टराटिंग से आपको समझाता हूं यहाँ पर जैसे मैं आ चुक हора निची आने बाद यहाँ पर मैं से Gleich worker sellers इसको सेलेक्ट करने के बाद का कुछ इस तरह की सी देखने के लिए मिलता है जो कि आप यहां पर काड़ नमबर ढाल सकते हैं उसके बाद वैलिटरू में आप यहां पर लाकरके इस तरह की से डाल तो डालने के बाद फिर आप यहां पर पेक उपर क्लिक कर देना और अगर आपका यहां पर यह जो आपको back side में मिल जाएंगे CVV और यहाँ पर जो front में देखने के मिलेंगे, यह 4 digit के होते हैं CVV, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यह visa mastercard में आपको बैक साइड में देखने के लिए मिलेंगे, यहाँ पर आपके पास American Express का तो यहाँ पर आपको front में देखने के लिए CVV, तो यहाँ पर वही 3 नमब लंबर पर एक ओटी पर जाएगा वो ओटी पर डालोगो जैसे आपका ट्रांजेक्शन हो जाएगा तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो फ्लीस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे से कुछ सवाल पूछना चाहते हो तो यहां पर आप मुझे कॉमें